हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि off grid solar system क्या होता है और ये कैसे काम करता है। क्या दोस्तों हमें off grid solar system लगवाना चाहिए या फिर दोस्तों नहीं लगवाना चाहिए। Off grid solar system से रिलेटेड दोस्तों हमने इस वीडियो में बहुत चीज़ बताया हुआ है off grid solar system के बारे में, तो मेरे ख्याल से आपको ये वीडियो को पूरा ज़रूर देखना चाहिए। दोस्तों हमें off grid solar system कहाँ पर लगवाना चाहिए, क्यों लगवाना चाहिए, सारा कुछ मैंने डिटेल में बताया हुआ है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात आता है कि off grid solar system जो है वो कैसे काम करता है। देखिए दोस्तों सबसे पहले हमारा Solar Panel लगा हुआ होता है जिसका यही काम होता है कि वो हमारी बैटरी को चार्ज करे, ठीक है। तो solar system जो है वो डीसी करंट हमारी बैटरी के लिए पहुंचाती है और बैटरी से जितना भी दोस्तों करंट हमारे बैटरी तक आए हुए हैं उस करंट को दोस्तों हम इन्वर्टर के थ्रू हम अपने पूरे घर में या फिर दोस्तों हम अपने दुकान में कहीं पर भी भेज सकते हैं। जैसे दोस्तों इन्वर्टर लगा करके दोस्तों हम अपने पूरे घर में इलेक्ट्रिसिटी जो है उसकी सप्लाई कर सकते हैं और उससे दोस्तों हम अपने घर का पूरा लोड जो है वो चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों वही हम ऑन ग्रिड solar system लगवाते हैं तो उसमें हमें बैटरी की कोई ज़रूरत नहीं होती है। हालांकि दोस्तों ऑन ग्रिड solar system लगवाने का कारण कुछ और होता है और off grid solar system लगवाने का कारण कुछ और होता है। देखिए दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि आपको off grid solar कब लगवाना चाहिए और ऑन ग्रिड solar कब लगवाना चाहिए। अगर आपके एरिया में दोस्तों बिजली की कटौती ज़्यादा होती है, मतलब कि दोस्तों अगर आपके एरिया में 20 घंटे से कम बिजली रहती है तब दोस्तों आपको off grid solar system लगवाना चाहिए। अगर दोस्तों आपके एरिया में 24 घंटे में से 22 घंटा 23 घंटा बिजली रहता है तब दोस्तों आपको ऑन ग्रिड solar system जो है वो लगवाना चाहिए। क्योंकि दोस्तों ऑन ग्रिड solar system क्या होता है कि वो तभी वर्क करता है जब इलेक्ट्रिसिटी सब इलेक्ट्रिसिटी उसको मिलती रहती है। अदरवाइज दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी चले जाने पे हमारा ऑन ग्रिड solar system नहीं काम करता है। वही दोस्तों बेनिफिट होता है off grid solar system में, वो जितना भी सुबह से लेकर के शाम तक जितना भी दोस्तों वो बिजली को क्रिएट करेगा, जितना बिजली बनाएगा, वो सारे के सारे बिजली जो है वो हमारे बैटरी तक आके स्टोर रहती हैं। और उसको दोस्तों हम जब भी इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई जो है चला जाता है तब दोस्तों हम आराम से बैटरी में जितनी भी एनर्जी जो है वो दोस्तों स्टोर हुई है उसको हम यूपीएस के थ्रू, इन्वर्टर के थ्रू अपने पूरे घर में सप्लाई भेज सकते हैं। यानी कि दोस्तों अगर आपके एरिया में इलेक्ट्रिसिटी कम रहता है तो आपको off grid solar system लगवाना चाहिए। अगर दोस्तों आपके एरिया में इलेक्ट्रिसिटी अच्छा खासा रहता है तब दोस्तों आपको ऑन ग्रिड solar system लगवाना चाहिए। देखिए दोस्तों off grid solar system में मेंटेनेंस कॉस्ट जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा आती है, मतलब कि दोस्तों हर पाँच साल के आसपास में आपको बैटरीज जो हैं वो चेंज करनी पड़ती हैं। जैसे दोस्तों अगर आप एक बार बैटरी परचेस करते हो तो अगर दोस्तों आप चार बैटरी परचेस करते हो तो दोस्तों आपको पचास से साठ हज़ार रुपये आपको लग जाते हैं। लेकिन दोस्तों वही अगर आप ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम लगवाते हो तो आपको बैटरी परचेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम में क्या होता है दोस्तों, उसमें बैटरी की कोई ज़रूरत नहीं होती है। जो भी करंट हमारा Solar Panel बना के देता है वो इन्वर्टर उसको डायरेक्टली चेंज कर देता है डीसी से एसी में। वही दोस्तों हम off grid solar system लगवाए हुए हैं तो हमें हर चार साल या फिर पाँच साल पे हमें बैटरी जो है वो चेंज करनी पड़ती हैं। तो ये एक दोस्तों डिसएडवांटेजेस हो जाता है हम जब off grid solar system लगवाते हैं तो। अगर दोस्तों हमें एक किलोवाट का off grid solar system लगवाना चाहते हैं तो दोस्तों हमें पचास से साठ हज़ार रुपये तक का खर्च पड़ जाता है। वही दोस्तों इसका खर्च कम भी हो सकता है, लेकिन दोस्तों अगर आप अच्छी क्वालिटी के Solar Panel का इस्तेमाल करते हो और अच्छी क्वालिटी की बैटरीज के भी इस्तेमाल करते हो तो दोस्तों पचास हज़ार के ऊपर ही आपको जाना पड़ेगा। मतलब दोस्तों पचास हज़ार से साठ हज़ार के बीच में आपको एक किलोवाट सोलर सिस्टम मिल जाएगा ऑफ ग्रिड का। तो ये था दोस्तों off grid solar system के बारे में। मेरे ख्याल से दोस्तों हमने इस वीडियो में सारा कुछ बता दिया है। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। ये वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।